हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। तो मैं आज बताने वाला हूं कि अब व्हाट्सअप ने नया फ्यूचर लॉन्च किया है, जो कि WhatsApp QR code के नाम से। तो मैं आपको बताने वाला हूं कि व्हाट्सअप में जो नया फ्यूचर लॉन्च किया गया है QR code के नाम से, उसको कैसे यूज करें, किस प्रकार में क्या चीज़ में यूज आने वाला है। तो आज मैं फाइनली उस पर डिस्कस करने वाला हूँ। तो वीडियो पर बने रहें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेगा, क्योंकि दोस्तों आपको जानकारी रहने पर तब तो पता चलेगा क्या फ्यूचर है, इसको कैसे यूज करें और किस प्रकार का इस क्या काम का है। तो दोस्तों सिंपली मैं बता दूं कि वो मैं वीडियो में बता दूंगा। अभी चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आपको व्हाट्सअप ऐप ओपन करना है। उसके बाद सिंपली आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जाना होगा थ्री डॉट पे, उसके बाद सेटिंग पे जाना है। उसके बाद आपको यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे कॉर्नर पे यहाँ पे शो हो रहा है जो WhatsApp QR code, तो इस पर टच करेंगे तो दोस्तों इस प्रकार का शो होगा। तो दोस्तों इस प्रकार का आप नंबर नहीं देना चाहते हैं तो QR code दे सकते हैं। जैसे आपके पास अगर कोई सोशल मीडिया पर आपका नंबर मांगे तो आप आपका अपना नंबर नहीं दे सकते, उसको नंबर फाइनली नहीं दे सकते, तो आप ये QR code दे सकते हैं। तो जैसे मैं बता दूं, अगर आप किसी को ये QR code देते हैं तो आप सिंपली आपको स्कैन पर करना है टच, और वो आपके यहाँ पे जैसे जैसे मैं दिखा रहा हूँ, ये मेरा QR code है, तो, तो इसको जैसे मैं करूँगा तो देख सकते हैं आप ये स्कैन कर लेगा ऑटोमेटिक ही आपका नंबर कॉन्टैक्ट में ले लेगा। तो यहाँ पे जैसे ओके करेंगे यहाँ पे तो आपको डायरेक्ट वो मैसेज कर सकते हैं आप QR code के ज़रिए। आपको नंबर देने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, आप QR code स्कैन करके दे सकते हैं। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर बताया गया है, इस प्रकार से आप कर सकते हैं। तो सिंपली QR code दे सकते हैं। QR code दे दो दोस्तों, तो आप लोग ऐसे दे सकते हैं, बना सकते हैं। तो आप लोग समझ गए होंगे कि क्यू आर का क्यू आर का कोड किस तरह से यूज करें और कैसे यूज करें, क्या यूज होता है इसका, आप लोग समझ गए होंगे। तो आपको इसको आपको दूसरे के पास देने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पे शेयर का ऑप्शन आता होगा, यहाँ पे टच करें, शेयर पे आप शेयर कर सकते हैं। व्हाट्सअप, Instagram, जीमेल, फेसबुक कुछ पर भी आप शेयर कर सकते हैं दूसरे को, और अपना नंबर के ज़रिए ये QR code दे सकते हैं। सिंपली आपका QR code स्कैन करेगा, नंबर देने की ज़रूरत भी नहीं है दोस्तों आपको, आपका QR code स्कैन करेगा, उसको नंबर ऑटोमेटिक मिल जाएगा। तो वीडियो यूजफुल रहा दोस्तों।
तो आप समझ गए होंगे दोस्तों कि, कि WhatsApp QR का कोड क्या काम आता है, तो आप लोग समझ गए होंगे। तो आपको नंबर देने की ज़रूरत भी नहीं होती है व्हाट्सएप के लिए, डायरेक्ट आप उसे QR code दे सकते हैं, वो अपने स्कैन करेगा और आपका नंबर ऑटोमेटिक ही चल जाएगा उसके पास। तो आपको QR code दे दोस्त, दोस्तों को और नंबर के ज़रिए QR code दे सकते हैं। तो I hope video आपको पसंद आई होगी, तो प्लीज़ एक लाइक कर देना और नीचे कमेंट में ज़रूर बताना।